नमस्ते, आज हम mix vegetable poha बनाएँगे। काफ़ी यमी और डिलीशियस होती है, काफ़ी हेल्दी होता है। चलिए फिर हम इसे स्टार्ट करते हैं बनाना। उसके लिए मैंने गोभी को चॉप किया है, अनियन, कोरिएंडर, गाजर, मिर्च, नींबू, पोहा को मैंने धो लिया है। फिर मैं इधर कढ़ाई को गर्म कर लूँगी। जब हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए तो मैंने उसमें थोड़ा सा तेल डाल दिया है। उसके बाद मैंने उसमें पीनट डाला है, जिसे हम बादाम या मूंगफली कहते हैं। उसे मैं थोड़ी देर रोस्ट कर लूँगी। ये जब थोड़ी देर अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए, देखिए इस तरह से जब तक ये थोड़ी देर थोड़ी ब्राउन कलर ना हो जाए तब तक हमें इसे रोस्ट करना है। फिर मैं इसे निकाल लूँगी एक बाउल में। फिर मैंने इधर मस्टर्ड सीड, लाल मिर्च, उसके बाद मैंने कड़ी लीफ डाला है। इससे काफ़ी फ्लेवर अच्छा होता है। इसे मैं थोड़ी देर रोस्ट कर लूँगी। उसके बाद हमें चॉप किया हुआ अनियन डालना है। फिर मैंने मिर्च डाला है। आप मिर्च अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। फिर मैं इसे थोड़ी देर रोस्ट होने दूँगी। उसके बाद मैंने गोभी को अच्छे से चॉप कर लिया है। फिर मैंने गाजर को भी चॉप किया, मैंने सब इसे डाल दिया है इस तरह से। फिर मैंने इसमें मटर डाला है। फिर मैं इसे थोड़ी देर भूंजूँगी जब तक ये सॉफ्ट ना हो, जिसे हमें थोड़ी देर अच्छे से भूंजना है। फिर मैंने सॉफ्ट सॉल्ट डाला। सॉल्ट डालने से हमारी वेजिटेबल जल्दी से गल जाती है और अच्छी। फिर मैंने इसमें हल्दी, फिर मैंने इसमें टमाटो जो चॉप किया था वो मैंने डाल दिया है। सबको हमें मिक्स करके थोड़ी देर भूंजना है जब तक कि सारी चीज़ें अच्छे से गल ना जाए। उसके लिए मैं थोड़ी देर ढक दूँगी। फिर मैं इस तरह से देखिए मैं इसे थोड़ी देर ऐसे ही कंटिन्यू भूंजूँगी जब तक कि हमारी सारी सब्जियाँ अच्छी तरह से गल ना जाए। इस तरह हमें थोड़ी देर से ढक ढक कर इस तरह से हमें इसे भूनते हुए पकाना है। देखिए कितनी अच्छी दिख रही है ये। ये काफ़ी यमी और डिलीशियस होती है। फिर मैंने जो पोहे को धोकर मैंने इसे आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट बनती है। तो मैंने इस तरह से इसे देखिए कितनी अच्छी इसकी कलर आई है। ये देखिए लगभग अब हमारा ये पोहा अब तैयार होने वाला है। चलिए मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी दिख रही है ये। ये काफ़ी हेल्दी होती है। फिर मैंने इसमें पीनट डाला जो मैंने फ्राई किया था। फिर मैंने इसे सेव डाला, ये ऑप्शनल है, आपके एक मन हो तो डालिए। फिर मैंने धनिया से इसे गार्निशिंग कर लिया और फिर मैंने थोड़ा सा लेमन डाला है। अगर आपको इसमें से कुछ ना पसंद हो तो स्किप कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें मेरे चैनल को। Please subscribe my channel. Thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए।